वेलेसली नी सहाई कारी योजना सारांच अधार में सदीना अंतमा भारत राजनाईतिक शितिच तरीके उभरवा लागियू हतु। आ कारणों सर कंपनी वधुने वधु वेपार करवाना बहाने भारत मा पोतानी सत्ता स्थापवा मांगतु हतु। आ माटे तेने राजकी अवग वधारवा अंग्रेज राजनिती अपनावी। सैधान्तिक समझ। भारत मां अंग्रेज शासन वधारवा मां वेलेसली ये शरुवात करी हती। वेलेसली गवर्नर जन्रल बनी भारत मां आवेव। त्यारे इंगलेंड अने फ्रांस वच्चे तीवरस परधा चालती हती। वेलेसली द्वारा एक योजना बनावा मां आवे हती। आप्रमाले अंग्रेज सैन्य अने प्रतिनी धी सच्च्वाता परंतु देशी राजियो अंग्रेज सैन्य नो उप्योग करी शक्ता नही। वेलेसली नी सहायकारी योजना मां भारत मां अनेक राजियो जेवा के हैद्राबाद, मैसूर, अयोध्य, तांजोर वगेरे राजियो नो समावेश करवा मां आवे हो। वेलेसली नी सहायकारी योजना मीठा जेर समान हती। इटले के शरुवत मा राजवियोंने सलामती औने मदद बतावती, परन्तु हकीकत मा ते समय जता गुलामी नो अनुभव करावती हती। मराठा सर्दारों मा अंदरों अंदर जगडा करावी, तेमने पड सहाय कारी योजना मा समाववा मा आवया। मराठा संगो वच्चे थता जगडानो लाब लई। अंग्रेजोई तेमने भागला पाड़ों अने राज करों नी नितीना भोग बनावया। आवप्रांथ, गेरवहिवत ना बहाने तांचोर, सूरत, अयोध्या, गोरकपुर, कर्णातक अने फरुखाबाद वगेरे राज्यों कंप्रीना प्रदेश साथे जोडाया। सैधान्दिक समझ, वैलेसली नी विस्तार योजना आगण वधारता अंग्रेजो उत्तर तरफ वड़या, परन्तु नेपाड मा पोता नी योजना निश्वर जवाना भय थी, तेनी साथे मैत्री सबंदो बांध्या। अंग्रेजो नी विस्तार वधारवानी लालच मा तेने सरहत पर पोतानू वर्चस्व स्थापवानो प्रयत्द करेओ। तेमज, शिक महराजा रंजीत सीन साथे मित्रता बांधी अफगान आने सिंध प्रदेश पोताना कबजे करेा। पंजाब मा वत्ती जती शिखोनी ताकात थी, अंग्रेजो य ते हडपवानी कोशिश करी। परंतु ज्यां सुधी रंजीत सी हयात हता, त्यां सुधी आ कार्य शक्या बने तेम नहतू। रंजीत सी ए समय मा शक्तिशाडी शासक हता, आथी अंग्रेजो य तेनी साथे मित्रता निभावी। रंजीत सी द्वारा राज्य ना रक्षन माते यूरोपियन अफसरों नी मदद थी, मजबूत सेना तयार करवा मावी हती, जेना कारणे तेने आसपास ना मोटा भाग ना राज्यो पोता ना हस्तक कर्या हता। रंजीत सी जीव्या त्या सुधी अंग्रेजो पंजाब न वहिवट माँ दखलगिरी करवाने हिम्मत न करी शक्या, परन्तु तेमना अवसान बाद पंजाब मा लॉड हाडेज द्वारा भेदबावनी नीती अजमावी, तेने पण अंग्रेज शासन माँ उमेरी दिधू डलहाउसी अने तेनी खासा नीती, वेलेसली नी विस्तार योजना स्विकारवा थी, देशी राजियोंने अंदर नो के बाहार नो भय न जणाता, तेओ बे जवाबदार बन्या, तेओनी लाप परवाही नी असर राज्य विवस्था पर पड़ी, अने ए गेरवईवत नो अंतलाववाना बहाने अंग्रेजोय देशी राजियों मा दखलगिरी करवानू शरू करियूं, अने आज अफसर नो लाप लौड डलहाउसी ये लिधो, अने अंग्रेज सामराज्य स्थापित करियूं, सैधान तिक समझ, इस विसन अधार सो अड़तारिस मां, छतरीस वर अने युवान वय, लौड डलहाउसी भारत नो गवर्नर बनेऊ, ते उग्र सामराज्य वादी साथे दिर्ग द्रश्टी धरावतो, अने समात सुधारत पण हतो, डलहाउसी द्वारा सव प्रथम भारत मां इस विसन अधार सो तो त्रेपन मां, मुंबई थी थाणा सुध जीनों, एटले के 35 किलोमीटर रेलवे मार्क शरू करवा मा आवियो, तेढे बाल लगन प्रतिबंधक धारो अने विद्वा पुनह विवाधारो पन पसार करेो, ते समय मां शिक्षर ना विकास माटे नी भलामणों ना आधारे, इस विसन अधार सो सत्तावन मां, चन्नाई, इटले के मदरास, अने कलकता खाते भारत नी प्रथम त्रोण युनिवर्सिटियों शरू करवा मा आवि, भारत मा वधु उपज करावता प्रदेशों, जिवा के चा कोफी नो प्रदेश, कपास नो प्रदेश वगेरे अंग्रेजों ने हस्त गत करी, करोणों आपवानों डेलहाउसी नो आश्य हतो, जना कारणे तेने उपर जनावे मुझबना सुधारा अंग्रेजों नी सवलतों माटे करी आप्या हता, खालसा निती, लोर्ड डेलहाउसी द्वारा अपनावेली खालसा निती, सामराज्य वादी निती हती, खालसा निती एटले, राजा नी सत्तानों अंत लावी, तेना राज्य ने सिधूज अंग्रेज शासन मा भेडवी दिधू, आ निती, नीचे प्रमाणे त्रण रिते अवलमा मुखवामा आवी, 1. सहायकारी योजना स्विकारेल राजाओ द्वारा राजविवस्थामा थायल गेर वहिवटना महाने अने देवु वधी जवाना कारणे आश्टित राज्योंने खालसा करवामा आव्या, दाखला तरीके अयोध्यानू राज्य 2. आउप्रांद, बिन्वारस मृत्यू पामेल राजाओनो पुत्र दत्तक लिवाना अधिकार ने नाम मंजूर करी, तेमना राज्यों खालसा करवामा आव्या, छेमा सतारा, छांसी, जैतपूर, संबलपूर, नागपूर, तांजोर, करना तक वगेरे 3. जिया अंग्रेजों नी कूटनी ती उप्योग मा न आवी, तेया युद्धो द्वारा राज्यों खालसा करवामा आव्या, जेमके शिखों साथे युद्ध करी, तेने खालसा करवामा आव्यूं, तेमज म्यान मर एटले के बर्माना राजा ने हरावी ने, तेनी पासे रंगुन सहित नो गेगो प्रांत पोता ने हस्तक लिधो, उप्पर ना राज्यों खालसा करया तेमा थी, जांसी जित्वामा अंग्रेजों ने महनत करवी पड़ी हती, कारण के जांसी नी राणी लक्ष्मीबाई ये दत्तक पुत्र नाम मंजूर अधिकार नो विरोध कर तेम छता राणी लक्ष्मीबाई ये वीर्ता पूर्वक अंग्रेजों सामे युद्ध करियू औने अंतमा ते लड़ता लड़ता शहित थया आम डलहाउसी ए जीत, जबती औने खालसानी निती द्वारा समगर भारतमा ब्रिटिश शासननू सामराजिय सापित करियू इस विशन 857 स्वातंत्रे संग्राम सारांच वैलेसली नी सहायकारी योजना अने लड़ डलहाउसी नी खालसा निती नी असर थी आखा देश मा खळबढात मची गयो हतो अंग्रेज सरकार नी भेदभाव भरी राजकिय, सामाजिक, आर्थिक औने धार्मिक निती ने कारणे भारतिय प्रजा क्रोधे भराई हती जेना परिणाम स्वरूपे इस विशन 857 स्वातंत्रे संग्राम शरू थयो सैधान्तिक समझ इस विशन 857 ना फेबरुवारी मास मा बराकपूर्णी एक लशकरी छावणी मा टुकडी ने बंधूक आपवामा आवी जेमा डुकर औने गाय नी चर्बी नो उप्योग करवामा आवयो हतो आ कारण सर मंगल पांडे नामना एक सैनिके विरोध दर्शावयो औने अंग्रेज सैनिको पर हुमलो करयो तेम छता मंगल पांडे ने कैद करयो औने आठ एप्रिलना रोज फांसी आपवामा आवी आम आ घटना 587 ना विपलव नी शरुवा थती विपलव थवाना कारणों बंगार ना घणा जागिरदारों नी जमिन अंग्रेजों जब्त करी अंग्रेजों द्वारा भारतियों नू अपमान करवामा आवतू औने तेओ सक्षम होवा छता उचा होद्धा पर निमवामा न आवता जमिन दारों नी जमिन जब्त थता खेडू तो जमिन विहोना तेमच देवादार बनी गया कम्पनीना संचालकों द्वारा ख्रिस्ती धर्मना प्रचार नी छूट आपवामा आवी हती जे थी धर्म परिवर्तनी प्रवरुत्ती खूब चालवा लागी हती अंग्रेज सैनिक करता भारतिय सैनिकों ने पगार खूब ओछू आपवामा आवतो आम आ विपलवनो विरोध जुदा जुदा राजियो औने महराज्याव द्वारा दर्शावामा आवी हतो निल्हीना बाच्चा भाधूर्शा जफर, बेगम जिननत महाल औने तैना शर्जादाव द्वारा अंग्रेजोंना दारुगोडा औने शस्त्रों ना भंडार नो नाश करवामा आवेओ कानपूर्मा आठमी जुन्ना रोज थैल स्वातंत्रे संग्राम दर्म्यान नाना साहेब पेश्वा औने तात्या टोपे द्वारा अंग्रेजों नी नवकाव पर तोप गोडा अने बंधु को द्वारा हुमलो करवा मा आवेओ बिहार ना जागिरदार कुमर से के जी सित्तेर वर्षनी उमर ना हता तेम छता अंग्रेजों सामें वीर्ता पूर्वक लड़या आ लड़ाई मा तेमने हाथ ना कांडा मा गोडी वागी अने तेनु जहर आखा शरीर मा प्रस्री न जाय ते माटे पोतेज पोतानी तलवार थी हाथ ने कोणी मा थी कापी गंगा नदी मा पद्रावी दिधो बादमा गानी पीडा सहन न थता तेम रुत्यू पाम्या आम अड़ार सो सत्तावन्नो स्वातंत्रिय संग्राम भारतनी आजादी मेडव्वा मा महत्वनो साबित थयो विध्याकी मित्रो आप प्रक्रण अही समाप्त थाई छे